हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी काफ़ी अच्छे होंगे। एंड आपके लिए VR Academy एक स्पेशल क्लास जो है वो लेकर आ रही है, जो कि आपके पास परसों होगी और इसकी नोटिफिकेशन पहले भी आपके साथ शेयर की गई थी। तो आज आपको एज ए रिमाइंडर जो है हम यहाँ पे इस चीज़ को बता देते हैं कि psychology की एक मेगा सेशन जो है यानी मास्टर क्लास आपके पास होने जा रही है, जो कि VR Academy के ऑफिशियल चैनल एंड एप्लीकेशन दोनों के ऊपर रन की जाएगी। दोनों के ऊपर फ्री ऑफ कॉस्ट जो है ये आपके पास होगी। इसमें कौन-कौन से टॉपिक को हम फोकस करेंगे, तो इसमें psychology का जितना भी syllabus होता है, चाहे आपके पास HP TET के लिए हो गया, चाहे आपके पास सी टेट के लिए हो गया, चाहे आपके पास किसी भी टेट के लिए, चाहे सुपर टेट आपके पास हो गया, या आप किसी भी TGT एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो जहाँ पे psychology आती है, यानी पूरी की पूरी psychology को हम इसमें आपके पास कवर करने वाले हैं। और इसमें कौन-कौन से टॉपिक, कौन-कौन से चैप्टर को हम फॉलो करेंगे वो यहाँ पे आपके पास लिखे हुए हैं। अराउंड 20 चैप्टर के नाम यहाँ पे आपके पास हैं, वन बाय वन करके, with theoretical, with example, with MCQ। यानी आपके पास थ्योरी भी होगी, आपके पास एग्जाम्पल्स की भी होंगे, आपके पास एमसीक्यू भी होंगे, सभी के साथ इनको हम स्टडी करेंगे। और ये लेक्चर जो है 16 तारीख यानी संडे के दिन आपके पास होने वाला है, ताकि सभी बच्चे इसको ज्वाइन कर सकें। मॉर्निंग में 9 से आपके पास ही चलेगा और इसका कोई भी एंड टाइम हमारे पास नहीं है, क्योंकि जब ये मॉर्निंग से शुरू तो हो जाएगा लेकिन इसका जो ख़त्म होने का टाइम होगा वो होगा जब हमारा पूरा का पूरा जो syllabus है वो ख़त्म हो जाएगा। यानी आप लगा सकते हो कि अगर आप अराउंड 30 या 1 आवर भी एक पर्टिकुलर टॉपिक को देते हो तो ये अराउंड 20 आवर के आसपास जो पूरा लेक्चर टाइम हमारे पास कवर होगा। लेकिन हमें एक साथ में स्मार्ट स्टडी भी करनी है, यानी अराउंड 5 टू 6 आवर्स में जो है हम इन टॉपिक्स को आपके पास कवर कर लेंगे। हाँ, 6 टू 8 हो सकते हैं, वो डिपेंड करेगा टॉपिक्स के ऊपर और स्टूडेंट्स के एनरोलमेंट के ऊपर कि कितना स्टूडेंट जो वो एक्टिव हैं। देखते हैं कितने स्टूडेंट्स शुरू से लेकर लास्ट तक जुड़े रहते हैं। और आपको डेट बता दी है परसों, बाकी इसका लिंक जो है कल तक आपको कम्युनिटी टैब में एंड जब 9 बजे लाइव स्ट्रीम चलेगी तो आपको एप्लीकेशन में एंड जो आपका यूट्यूब चैनल है VR Academy का, जहां पे आप इस वीडियो को देख रहे हैं, वहां पे भी आपको ये मिल जाएगा। तो इसमें कौन-कौन से टॉपिक को हम डिस्कस करेंगे, थोड़ा सा आपको एक आइडिया दे देते हैं ताकि जब हम क्लास लें तो आप पहले से ही उसके लिए रेडी हो, ताकि थॉर्नडाइक की जो आपके पास law of affect, law of readiness term है वो वहाँ पे यूज हो सके। क्लियर? तो फर्स्ट हम देखेंगे, क्योंकि psychology पढ़ रहे हैं तो psychology के बारे में जानेंगे, method of enquiry in psychology, क्योंकि हम मेनली फोकस करते हैं पेडागॉजी के ऊपर, यानी चाइल्ड डेवलपमेंट एंड ग्रोथ के ऊपर।
तो उसकी टर्म को भी देखेंगे। Concept of development and its relation with learning, तो इसको पार्ट वन के अंदर डाला गया है क्योंकि ये चीज़ें जो है ये आप देखोगे तो कॉन्सेप्चुअल वे में वर्क करती है। इसके बाद पार्ट टू के अंदर जितनी भी आपके पास थ्योरेटिकल पोर्शन है, यानी बच्चा किस तरह से सीखता है, बच्चे की लर्निंग एजेस, चाहे आपके पास थ्योरी ऑफ लर्निंग हो गई, चाहे आपके पास प्रिंसिपल हो गया जिसमें डेवलपमेंट एंड हेरिडिटी, एनवायरनमेंट को डील किया जाता है, सोशलाइजेशन प्रोसेस हो गई, intelligence and multiple intelligence term आपके पास हो गई, सेल्फ एंड पर्सनैलिटी आपके पास हो गई, लैंग्वेज एंड थॉट से रिगार्डिंग आपके पास टर्मिनोलॉजी हो गई, इमोशन एंड मोटिवेशन किस तरह से वर्क करता है उसकी जो थ्योरीज होती है, ह्यूमन मेमोरी किस तरह से आपके पास वर्क करती है, थिंकिंग यानी कोग्निटिव डेवलपमेंट आपके पास हो गई, और इसी के साथ कोग्निटिव एंड जो इमोशन होता है वो किस तरह से आपके पास टोटली जो फॉर्म होता है, तो पूरा का पूरा हम इसके अंदर जो है वो कवर करेंगे। पार्ट नंबर थ्री में जो प्रॉब्लम्स होती है उनको किस तरह से सॉल्व किया जाता है उस टर्म को आपके पास रखा गया, यानी gender issue in social construct, जिसे आप जेंडर बायास के बारे में पढ़ते हो, इंडिविजुअल डिफरेंस की बात कही गई इन लर्नर इन लर्निंग, आपके पास इवैल्यूएशन का सिस्टम है, चाहे आपके पास एसबीए के थ्रू हो गया, चाहे आपके पास सीसीए के थ्रू हो गया। इवैल्यूएशन का सिस्टम होता है किस तरह से अचीवमेंट, फॉर्मेशन ऑफ क्वेश्चन, ये सभी प्रोसीजर आपके पास किए जाते हैं। Identifying and addressing disabled and learning disability childrens, जो बच्चे हैं जो लर्निंग डिसेबिलिटी के साथ जूझ रहे हैं उसको किस तरह से जो है वो हम सॉर्ट आउट कर सकते हैं। एंड पार्ट फोर में हमने डाला है जो स्पेशल प्रोविजन होते हैं, फॉर एग्जांपल आपके पास इंक्लूसिव एजुकेशन हो गया, चाइल्ड विद स्पेशल नीड हो गया, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क आपके पास हो गया, या आपके पास राइट टू एजुकेशन, ठीक है, राइट टू एजुकेशन, I think उल्ट लिख दिया यहाँ पे, है ना, ये नेशनल पॉलिसी ऑन एजुकेशन जो आपके पास है 2020 में आपके पास हुई है, उसकी भी हम बात करेंगे, ठीक है। या राइट टू एजुकेशन जो हमारे पास एक एक्ट आया था 21 ए के अकॉर्डिंग, उसको भी हम यहाँ पे कंप्लीटली जो है आपके पास देखेंगे, यानी अराउंड 21 एंड 22 जो है आपके पास क्या होंगे यहाँ पे टॉपिक्स होंगे, ये चैप्टर आप कह सकते हो। इन्हीं चैप्टर के कुछ सब ऑर्डिनेट पार्ट्स हमारे पास बनेंगे, उनको हम डिटेल में स्टडी करेंगे, जो भी इनकी टर्म्स आती है तो वन बाय वन करके और एकदम आराम से हर एक चीज़ को अच्छे से पढ़ेंगे। और अगर आप चाहते हो कि कोई और टॉपिक इसमें इंट्रोड्यूस करना है तो कल तक आप मेंशन कर सकते हैं। इसीलिए एक दो दिन अब आपको चैनल के ऊपर वीडियोस देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि जितना भी ओवरऑल कंटेंट है वो प्रिपेयर हो रहा है एक अच्छे तरीके से किस तरह से इसको रिप्रेजेंट करना है ताकि हर एक चीज़ को कवर किया जा सके, कुछ भी यहाँ से ना छूटे। ओके, इसीलिए आपके लिए एक बहुत अच्छा कंटेंट जो यहाँ पे बन रहा है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। आई होप आप सभी इस सेशन को एंजॉय करेंगे और हम अधिक से अधिक इंफॉर्मेशन जो है आप तक पहुंचा पाएंगे। चलिए तो मिलते हैं अगेन संडे के दिन अब, तब तक के लिए थैंक यू एंड इसी इसी तरह से अपना प्यार जो है वो बनाए रखिए।